अब ये सीरीज देखने के बाद कौन सा वो प्रॉपर शब्द यूज करूं ताकि आप लोगों को समझा पाऊं कि मेरे दिल में क्या चल रहा है। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाला हूं Parasyte the Maxim anime series के बारे में। टोटल इसके अंदर 24 एपिसोड है। कहां से शुरू करूं आपको समझाना, मैं चाहता हूं कि यार स्टार्टिंग ना दमदार होनी चाहिए। खैर छोड़ो यार, शुरू से शुरू कर लेते हैं। कुछ एलियन जो है वो धरती पर, यार देखो एलियंस ना कहूं तो इनको Parasyte कहीं ज्यादा सेंसिबल बनेगा। तो बहुत सारे Parasyte है वो धरती पर आ जाते हैं। अब इनको जिंदा रहने के लिए किसी इंसानी शरीर की जरूरत है। अब देखो यार ये Parasyte कहां से आए हैं इसके बारे में इसमें कुछ भी नहीं बताया गया है। ज्यादातर ये Parasyte क्या करते हैं कि लोगों के दिमाग के ऊपर अटैक करते हैं, तो क्योंकि चाहते हैं कि वो पूरे का पूरा शरीर का कंट्रोल अपने हाथ में ले लें, उनके पास आ जाए। लेकिन कुछ एक Parasyte ऐसे होते हैं वो ऐसा नहीं कर पाते हैं। फॉर एग्जाम्पल एक Parasyte होता है वो Shinichi नाम के एक एनिमे कैरेक्टर के ऊपर जब अटैक करता है तो Shinichi जो है वो उसको रोक लेता है अपने ही हाथ में, उसको मतलब आगे नहीं बढ़ने देता, उसके हाथ के थ्रू वो उसके दिमाग में पहुंचने की कोशिश करता है, लेकिन अपने हाथ के मतलब यहाँ पर तार बांधकर उसको वो रोक लेता है। तो वो Parasyte जो है वो उसी के हाथ में यहाँ पर अपना कब्जा कर लेता है। अब ये वाला जो कॉन्सेप्ट इन्होंने निकाला है जो जापानीज ने, मैं यार ये सोच रहा था ये सीरीज देखते देखते, मैं क्या यार इन्होंने ऐसे कैसे मतलब दिमाग लगा लिया, ऐसे ऐसे यूनिक से कॉन्सेप्ट ये लेके आए हैं। हमारे अगर भारत के कॉन्सेप्ट की बात करूं, उनके कंटेंट की बात करूं, तो वो इतने फेक प्रोपेगेंडा से भरे हुए हैं, उनको देखकर ही उल्टी आ जाती है। यार कुछ सीखना चाहिए यार इनसे। खैर छोड़ो यार। अब देखो यार Shinichi के जब एक हाथ का जब Parasyte बन जाता है तो इसकी लाइफ में बहुत ज्यादा चेंजेस आते हैं। ये अपने ही हाथ को नाम देता है Migi, क्योंकि जापानीज में राइट हैंड को Migi कहा जाता है, तो इसीलिए Parasyte को Migi कहने लग जाते हैं। अब केवल इन्होंने इसके अंदर Parasyte का अटैक करना इंसान के ऊपर ये वाला कॉन्सेप्ट नहीं है, साथ ही साथ Parasyte की सोच क्या है, वो क्या सोचते हैं, कैसे अपने इमोशन को ग्रो करते हैं, बहुत सारी चीजें इसके अंदर अच्छे से, मतलब यार मेरे वो प्रॉपर शब्द क्या होता है कि इसको कहूं कि एकदम बहुत खूबसूरती के साथ आपके सामने रिप्रेजेंट किया गया है। वैसे जब Parasyte किसी इंसानी शरीर पर कब्जा करते हैं तो जब इनको भूख लगती है, जब इंसान का इनका इनके इंसान के ऊपर पूरा कंट्रोल हो जाता है, जब इनको भूख लगती है तो ये सोचते हैं कि इंसान को खाकर ही अपनी भूख मिटाई जा सकती है और ये इंसानों को खाना शुरू करते हैं। लेकिन धीरे धीरे जब ये अपने इमोशन को ग्रो करते हैं, अपनी इंटेलिजेंस ग्रो करते हैं, तब इनको ये पता चलता है कि यार केवल इंसान को खाकर ही नहीं, कुछ और चीजें भी खाकर अपने आप को जिंदा रखा जा सकता है। ओवरऑल पूरे कॉन्सेप्ट को इतनी खूबसूरती से, इतनी समझदारी के साथ हमारे सामने रिप्रेजेंट किया गया है। जब Shinichi के शरीर में जो Parasyte जाता है, जिसका एक हाथ जो है Parasyte जिसे वो Migi नाम देता है, फिर उसके शरीर के अंदर 30% जो इसका जो एक हाथ है उसका 100% का 30% जो है उसके शरीर के अंदर मतलब फैल जाता है, उसके खून में जब फैल जाता है तो इसके शरीर मतलब इसके इमोशन में, इसके बिहेवियर में जो चेंजेस आते हैं वो इतना कमाल का है। जो ये जो कुछ एपिसोड थे उसके इमोशन में चेंजेस आना धीरे धीरे धीरे, वो कैसे रूड हो रहा है, उसके इमोशन कैसे मरते जा रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल जब कोई मर रहा है तो इसको कोई फर्क नहीं पड़ रहा, बहुत शांत रह रहा है, इसको रोना नहीं आ रहा, और कोई मतलब कि इतनी खराब सिचुएशन के अंदर, बहुत डरावनी, बहुत भयंकर सिचुएशन के अंदर ये बहुत शांत होकर खड़ा है। जो चीज इंसान को इंसान बनाती है वो इसके अंदर खत्म हो गई है। मतलब ये नहीं कि ये ये बुरा बन गया, ये अच्छा है, लेकिन किसी को देखकर इसको रोना नहीं आ रहा, ये रोने की कोशिश करता है, लेकिन तभी के तभी ये शांत हो जाता है। ऐसी ये जो सिचुएशन के अंदर ये फंस गया है, फिर ये बाहर निकलने की कोशिश करता है, अपनी इमोशन को फिर से बाहर लाने की कोशिश करता है। इतने प्यार से, इतने अच्छे से ये हमें देखने को मिला, पूरा एक बहुत अच्छा एक्सपीरियंस मिलता है जब इस एनिमे सीरीज को जब आप देखोगे। इमोशन के बारे में बात करूं कि आप कितने ज्यादा इस सीरीज को देखकर भावुक हो पाओगे, तो देखो कुछ एक एनिमे कैरेक्टर है, जब आप उनसे उनकी स्टोरी जानोगे तब आप उनसे बहुत प्यार करने लगोगे। मुझे भी बहुत प्यार हो गया था उनसे, बहुत कनेक्ट हो गया था, बहुत अच्छे लगने लगे थे। लेकिन उनको जैसे Parasyte के हाथों मरवाया जाता है, वो यार इतना दुखदायी, इतना दर्द होता है, इतना बुरा हमें फील होता है यार ये, और साथ ही साथ डर भी लगता है कि यार इतना भयंकर तरीके से दिखाया। देखो मैं किसी का नाम तो नहीं ले सकता किसी भी एनिमे कैरेक्टर का, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आपका कोई इंटरेस्ट उसके अंदर खराब हो जाए और आप देखो कि यार आपको स्टार्टिंग से पता चल गया कि हाँ ये मरने वाला, तो मैं ऐसी कोई भी चीज आपको नहीं बताने वाला। अब देखो यार Parasyte को इंसान को समझना, ये इंसान को धीरे धीरे समझने की कोशिश करता है, उसके साथ रहने की कोशिश करता है। जो स्टार्टिंग से जो Parasyte होता है उसके अंदर इमोशनलेस कह सकते हैं कि उसके अंदर बिल्कुल भी इमोशन नहीं होता, उसे कोई फर्क नहीं पड़ता, वो सिर्फ और सिर्फ अपनी लाइफ को प्रायोरिटी देता है। उसके भले ही सामने कुछ भी आए, जैसे ये Migi एक सीन में कहता भी है Shinichi को, अगर तुमने कोई कुछ भी करने की कोशिश की जिससे मेरी लाइफ को खतरा है, मैं सबसे पहले तुम्हें मार दूंगा। मतलब इतना अपनी लाइफ को लेकर इतना प्रोटेक्टिव होना, फिर इसके बिहेवियर में चेंज आना, केवल Migi के नहीं कुछ और Parasyte है उनके बिहेवियर में चेंज आना, उनको उनके अंदर इमोशन का ग्रो होना, वो इतना अच्छा लगता है। जब ये दूसरे इंसान को अपनी मतलब अपनी लाइफ से ज्यादा प्रायोरिटी देने लगते हैं, अपनी मतलब उनके लिए जान देने तक को तैयार हो जाते हैं। 24 एपिसोड है, अब हर एक के बारे में तो मैं डिटेल से बताने से रहा, तो आप लोगों को क्या करना होगा, आपको ये सीरीज देखनी पड़ेगी अगर आपको अच्छे से इसको फील करना है, एक्सपीरियंस करना है तो। इंटरेस्ट में आपको बिल्कुल भी पछतावा नहीं होगा जब आप ये एनिमे सीरीज देखने बैठोगे। अब देखो इसको डिजाइन क्या है मैड हाउस ने। अब मैड हाउस के अगर एनिमेशन की बात करूं तो इतना कमाल का एनिमेशन का इन्होंने वर्क किया है, जो एक्सप्रेशन इन्होंने दिखाने, तो डर का एक्सप्रेशन या फिर किसी सिचुएशन का एकदम से चेंज होना, एक्सप्रेशन का चेंज होना, वो इतना बखूबी से इन्होंने दिखाया है यार, देखते ही प्यार हो जाता है इसके एनिमे कैरेक्टर से। अब इसके अंदर जोनर बहुत ज्यादा है, मतलब हॉरर का जोनर है, लव का जोनर है। अब देखो लव का जोनर जो है वो इतना ज्यादा इन्होंने दिखाया तो नहीं है, लेकिन शिनिची और मुरानो के जो रिलेशनशिप इन्होंने दिखाया है बहुत कम टाइम के लिए दिखाया, लेकिन जितना भी टाइम इनको दिया गया बहुत अच्छे से उनको डेवलप किया है, हम उससे अच्छे से कनेक्ट हो पाते हैं, मुरानो की तकलीफ हम समझ पाते हैं, वो उसको समझाने की, शिनिची को समझाने की कोशिश करती है, बताती भी है कि उसके अंदर बहुत ज्यादा चेंजेस हो रहे हैं। तो इतना प्यार से हमारे सामने रखता है कि हम देखने देखने लगते हैं कि हाँ ये चीज आती है, लेकिन बहुत कम पार्ट है। और साथ ही साथ एक और एनिमे कैरेक्टर है जो शिनिची की तरफ आकर्षित होता है, अब मैं उसका नाम नहीं बताने वाला क्योंकि वो एक स्पॉइलर हो जाएगा यहाँ पे। इस सीरीज में एडल्ट सीन की बात करूं तो बहुत कम, बहुत कम क्या एक ही दो हैं जो एडल्ट सीन है, और इसके अंदर वॉयलेंस एक्सट्रीम लेवल का वॉयलेंस है, किसी को मारना काटना, यार वो तो ऐसे मतलब गाजर मूली की तरह काट रहे हैं, इतना इतने अच्छे से दिखा रहे हैं वो साफ काटते हुए इन चीजों को, तो वॉयलेंस तो बहुत ज्यादा है। अब इसके अगर नेगेटिव चीजों की बात करूं तो नेगेटिव चीजों में मुझे इसकी एंडिंग जो है वो मुझे कुछ खास पसंद नहीं आया। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि एंडिंग इसकी खराब है, लेकिन जैसे हम पैरासाइट इस एनिमे सीरीज को देखना शुरू करते हैं तो जो स्पीड ये एनिमे पकड़ता है, हमारा इंटरेस्ट इसके अंदर जैसे बिल्ड हो जाना स्टार्ट होता है कि मतलब जैसे ही आप इसका फर्स्ट एपिसोड देखो, आप मैं गारंटीड कहता हूं आप इसको रोक ही नहीं पाओगे आप इसका सेकंड एपिसोड देखने। और जैसे जैसे इन्होंने जो स्पीड पकड़ी है, मैं कह रहा हूं कि लास्ट के कुछ एपिसोड तक तो मेरा ऐसा मन हो गया था मैं इसके लगातार 24 के 24 एपिसोड मतलब मुझे देखने ही थे, कंप्लीट करने थे, तो लगातार 21-22 तक एपिसोड तो मैंने इतने तुरंत देख लिए थे, बीस, 20 तक तो मैंने इतने तुरंत देख लिए थे। फिर उसके बाद कुछ जो एंडिंग जो हुई इसके सामने, मुझे उससे कुछ और ज्यादा उम्मीदें थी कि मुझे लगा कि इसमें पैरासाइट का जो ऐसे खात्मा नहीं किया जाएगा या फिर कुछ ऐसे लेवल से नहीं दिखाया जाएगा। अब मेरा दिल तो कर रहा है कि आप लोगों के साथ वो चीजें शेयर करूं, बट यार एक रिव्यू चैनल है, इस कारण मैं वो चीजें स्पॉइलर नहीं कर सकता यार। तो मेरा सच में दिल तो कह रहा है कि करूं करूं करूं, बट दिमाग कह रहा है कि रुक जा यार, तुझे <laughs> चीजें नहीं बतानी है क्योंकि किसी का भी इंटरेस्ट इसमें खराब नहीं होना चाहिए। खैर देखते हैं कि एक और अगर वीडियो बनाने के अगर इसके ऊपर अच्छा रिस्पॉन्स आता है तो बेशक मैं उस एंडिंग के बारे में बात करना चाहूंगा, रिस्पॉन्स आने के ऊपर है। तो अगर जिन्होंने नहीं देखी है तो यार मैं तो यही कहूंगा कि यार किस चीज का वेट कर रहे हो। मेरी तरफ से इस एनिमे सीरीज को मैं देना चाहूंगा 9 आउट ऑफ 10 स्टार। और अगर किसी ने देख रखी है तो प्लीज कमेंट करना और मुझे बताना कि आप लोगों को इस सीरीज के अंदर क्या अच्छा लगा, कौन सा कैरेक्टर सबसे अच्छा लगा और आप क्या सोचते हैं इस एनिमे सीरीज के बारे में। बेशक इसके अंदर दिमाग से भी कुछ चीजें खेली गई हैं हमारे साथ, और जिन्होंने नहीं देखी, मैंने कहा यार किस चीज का वेट कर रहे हो, बहुत एक उम्दा लेवल की एनिमे सीरीज है, 24 एक एपिसोड है और 22 एक मिनट का हर एक एपिसोड है। बहुत अच्छे से आप मतलब पूरा एक एंजॉय, पूरा एक सेटिस्फैक्शन, हर एक जोनर आपको इसके अंदर देखने को मिलेगा। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।
He get it gonna get chance when he don't it.